शिव जी अने सती थी कोई संतान न थायूं कारण के युवानी मा शिव जी अने सती ना कोई संतान नोताई पुर्व सती जे छे यहना पिताना यज्यमा बली ने मरी गया वीदुर जी पूछे चे आवुशा माटे थियू तो के ससरा जमाइन थोड़ो डखो थाई गेलो दक्ष प्रजापति ने शीव जी ने कारण के गुश्वामी जी कहे छे के जारे दक्ष ने प्रजापति नू पद आई पोने ब्रह्मा आयो तो डख्ष ने अभिमान आयो नहीं कव अस जनमा जग माही प्रभुता पाई जाही मद नाय जी कोई गुश्वामी जी के जनिमोद नथी के पद मले ने अभिमान नो आयो होई प्रजापति डख्ष ने थायो के आवे तो ब्रह्मान नो प्रजापति हूँ छुँ अखा ब्रह्मान ना देवतावनी एक मीटिंग मोलावी अन मीटिंग मोलावी ने पसी मीटिंग माजेवा एंटर थया बद्धा देवतावी उभाथ है अने दक्ष प्रजापति ने प्रणाम के रहा है कानके वह सिनियर बनी जयाज बेजन उभानो थया ब्रह्मा जी निशीव जी ब्रह्मा जी उभानो थया कानके ब्रह्मा जी इतो पिता चे दक्ष ना ब्रह्मा जी पिता पुत्र ना संबान मा उभानो थया मा वाँटो ने पन दक्ष जो युँ शीव जी आतो मारो जमाई चे तो जमाई तो सस्रानो कर दो प्रणाम करे से नो देखानु आ अभाव वाला जेवाई नी आमद जीवे अनामद मरे देवतावने इसारो करीन दक्ष के वाला जोयू आ सीविजीन जोवा उभने था तो एक दम तोचडी तूकारे बासा छे मारो जम्माई मारे तो आने दीकरी देविद नो दिपणामर बापान कोण हम जाले ब्रह्माजीन आने लगन कराई वासे पर आने आ घोरी कोई पवित् आने ब्रह्माजी की दो इतले वीवान कर आने कोण जमाई बना दे शीविजी निंदा करेशें दक्ष शीविजी ने थायू आई बेहवा मा कोई सार न थी शीवजी उबाथन सभा छोड़े निकल इया दक्ष ने मतू काईक बोले काईक जगडो करे बना जो शीवजी तो सिव जी इचेन महापोरुष चीवजी वीजार केरो बमा सार न थी आने मान अपमान थी तो सिव जी परेज़े सीव जी ने कले गया पना जो कोईक तमने अपमान करवा मागतों तमेर हरे माथा घुट करवा मागतों आपने बोलो नहीं इटले इवधर गांडो थाई दक्षे वीचार केरो कवे शीव जीनु येवु उपमान करू नाखा ब्रमान ने देखाडू थोड़ोक समय गयो एने कनखलक्षे त्रहरीद्वार्थीनी कटेक यगनन वायोजन केरिऊ बद्धा देवतावन इनवाइट केरा शीव जीन नो केरिया बद्धाने आमन्तरण पत्रीका मुकलिया मा नीचे सूचनालखी खासू बद्धान वायाकाईलास थैनावनु देवताव के पणके अपने आम सीधू पड़े नहीं वायाकाईलास थैनी इन ने पाज वीमानमा भेहि नाववानु चे तैयार थे नाववानु चे अन्य गीत गाता गाता होवानु अधक्से शूचनायपी बदाने और कैलासमा बगवान शीव माता सती ने कथा हमलावे अने बद आधेवतौ लोना वीमान मढिना निकलबा माता सती ये पूश्य प्रभु आब दागेड़ पाजाई ले तमारा पिता येगनन वायोजन केरिए एमा तो के आलोन आपड़े जाई किवा गीत गाता गाता जाई शीव जी के तू कथाम ज्यान रएक इबल गीत गाई तू त्यान आई रएक नागी कर से केम तो के कथामा विक्षे पावे ने तो एमा कल्यान हो थाए एलै वीमान जावादे तू हाई जेनिए पड़ ने शती के क्यों माने आपडे केम नही जावनो मारा पिताने येगन जे ओले ले आफन ने आमंत्रण नथि आन आमंत्रण वगेर जवाइ ने जो माता सती के ज आए चिह प्रभ वगर आमंत्रणें नयापकी जवैंग है शीव जी के तमारी वाद सत्य छेंए पहस्वimento किस्वजन ओने त्याँ वगर आमंत्रणे जवाइः पन क्या बॉले स्वजन वहारो मैं त्यारे यारेंग मुरूणत समय त्यारें जयर एक वी आगे थी अपमान tact आई अणे सती आ जो कोई नीच व्यक्ति मा आवी जाई ने तो आ गुण अवगुण बने जए विरीते बोले स्वाती नक्षत्रनु जे जड़ वर्षे आ जड़ जो समुद्रना छीप मा पड़े ने तो मोती बने अन्ने इनुई जड़ जो कोई सापना मुख मा पड़े ने तो युश्बने ए इतले गुण ही ते को आम हो जो इब बोले सज्जन व्यक्ति जो गुण ने दारण करे तो इज गुण नी सोभा वदे अन्ने दूर जन मा जो आ गुण आवे ले तो पछी गुण जो अउगुण बनी जाए अना अना थी स्नू थाई बोले अभिमान वदे अने अभिमान जारे व्यक्तिमा वधने त्यारे विवेक नस्ट थाई अने जनो विवेक नास्थ यो होई इम महापुरुष्वोना प्रभावने जोई एकता नथी उता ने त्या कोई स्वजनावे अने आम त्रासी आंक करीन रोषबरी द्रस्टि थी कोई जोवे पीडा स्वजन्नी वाणी आपेशे श्वजन्ना वचन आपेशे शस्त्र ना घातो रुजाई पन वाणी ना गाः क्यारे नो रुजाई नवा नवा विवाग्चाई नाइवा वई गरे अन प्यली वार माज सासोय वड़को कर ली तुवए पशी पचावर पशी पूछन तो याद वए इनो भूले अड़के कथा माज हूँ आयो तो यह बूलाई कि अमने याद नौरे को कि गाल दीदी वह बूलोश गयारे प्रोब्लेम याद सकती नो नथी आपने याद राखूँ नथी इन समस्या आच्छे तो कोई आपनो अपमान करियो यह आपने भूलता नथी शिवजी कहाँ जानूछो सती तमे तमेरा पीताने सवती प्रिय चो पन अवे जो तमे निया जाशो तो तमने आदर नहीं मले क्याम काण के हवे तमे मारी पतनी चो अवे आदर तमने मलसे नहीं तो माता सती है पूछिऊ पन आदर नहीं आपनो कारण हूँचे वोले अमारे थोड़ीक माथा कुट थेएगी तो क्यारी ते सभाहती ने बदाय प्रणाम केरान मेनों केरान कि शती के बहुत अटली वाथ तमार प्रणाम कर लेवाए निके माहूँआ अभाण जो दीकरी गमेवी होई पक्ष्तो पितानों अदले तो एक मुड वाधो तो खाली प्रणाम नो करवे तो तो पजी के तावर प्रणाम कर लेवा जूनी ता डखो नो था तो कि शती के ते माखा गम मा बदान प्रणाम कर शोट मार बापन प्रणाम कर वाँ आदो तो तन में श्रीव जी कहाँ चे कि सदी तमारी वाध सत्य चेंव प्रणाम बदाने करू पन क्या प्रणाम करूचों बोले ज्यामने भगवान नारायन नो दर्शन थाई वह वी बदान नारायन चेंव प्रणाम कर शोटना जगतमा प्रणाज कोई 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 ने बंदन करेशने तो ये बंदन भले देखाई कापने व्यक्तिने प्रणाम करिया चिए और वास्तों मा ये प्रणाम कोने थाई चे बोले रदैस्तित परमात्माने थाई तो सती के ते नारा प्रणाम करो स्वाद मारा बापानी अंदर तमने नारायन देखाना है बज्य नारायन देखाई यानो था सीवजी के नारायन तो दक्षन रधैमा पंड हता पनी दक्षन अभिマन इतलु अतु ने की अभिमान आ कारणे बघवाननो स्वरूप ढकाई गियू अन्य मने एमा बघवानना दर्शन थया नई अन्य अनि यठल्य मेप्रणाम नो के मन भगवान नो देखाना कानके अभिमानी मानस्वाइने एमा भगवान नो स्वरूप छूपाई जरीचे एटले मने नो देखानों सती के काई नहीं पड़ तो है मारी जावनी इच्छाजे मारे जावुजे शीवजी बहु समझावानों प्रयास करें सती मानता नथी सिवजी केछे मारी वात नई मानी जो तमी निया जाशो तो तमारू हीत नहीं थाए एक वारतों सिवजी इपन बोली गया के तमारे मरण पन थैशकेछे तमारू मृतीव पन थैशकेछे आटलो केंज शीवजी मौन थाई गया अवे सती द्विधामा जावू कर नो जावू छता सती निर्णे केरो नहीं जावू तो छे ज़ू सती जारे दक्षने निया जावा तयार थे या शीवजी पोताना गणों ने बोलाएवाने कि तु तमे जावू सतीनी साथे जावू निया स्वों थावनुचे शीवजी जाणाईज शीवजी ये माता सतीना एक एक सामानने बेगो करी अने पोताना गणने आपो क्या लेता जावू यारे माता सती केचे प्रभू मारे बहु लांबुनित रोकावान हो निया तो अमना थोड़ा दीवसमा पाची आवानी अमारो सामन तो के शीवजी काई वान दोनी तमें लाई जावा त्या रीटनाव त्यर पाच लेता हूजू एक प्रश्न थाईने शीवजी एक कैलास मा जेकली जेकली वस्तु हती माता सतीनी बद्धी एक वस्तु याद करी करी ने एना गणो ने आपी दित जो सतीनी याद आवशे मारो उम्मन भगवान माने एक अनिकला माटे शीवजी एबदी वस्तु आपी अने माता सती शीवजी ना गणो ने साथे लए दक्ष ना यगनमा वे यगननी अंदर माता ने बहनो सिवाई कोई आधर न करो अने सती जोयू यज्यमा शीवजी नो भाग नथी अने त्यारे मता सती सवानी वच्चे जाई और दक्ष प्रजापती ने कहें चया दक्ष जो पीता जी ना थी कहता है के कारण के विवा है त्स्त्री माटे अपर पती थी ऊपर कोई नथी एना पीता पन ने dengy इस अधिय शिव यजिव ना भाग नथी राखिय नानो आत्मा छे शीव एनी साथे कोई नो द्वेश नथी अरे शीव बोलवा थी पन पापनो नास्त है जनी आगना नो कोई उलंगन करतु नथी आवा बगवान शीव साथे तामें वेर राखोच एदक्ष तारी जेवा लोको महापुरुषोनी निंदा करे ने इतो ध्यान नहीं नथी आपता पनी महापुरुषोना चरण नी रज जेचैने ऑपराग साहन करती तमी महापुरुषन नो अपमान करने यहने आपराग निकाई नो पडिव्यई पड़ आई पैनी चरण रज जेचैन इपराग साहन करती नंकि जे शीवने तमीَ अशीव तो ब्रह्मा पनी शिव ना निर्माल्य ने पोताना मस्तकुपर धारण करेंगे जा पोताना स्वामे निंदा थाती होई निया ब्या काम करवा जोई एक तो बोलुबा वला नि जीव कापी लेवी जोई अन्ने जवावु सामर्थे नो होई तो कान बंद करिदी निकली जाव जोई स्थान ने छोड़िए अतारम से जोव आएथी पाची फरीश तो लोकमने दक्ष पुत्रीनों संबोधन करशे अन्ने दक्ष तारा थी मलेलू आ शरीर आ संबोधन अवे मार जोतु नथी आजे वानो त्याग करूश अनि यग्यशालामा दक्षिन भागनी अंदर ज वोई पन कारिय प्रारंब थाइं तो यनी प्याला आचमन करवामा आवेचे अन्न आचमन नी वीदी सुकाम जे घणा गणिवारेम के ब्रामनों का वीदी कर तो के अमेदमना नाइन आएवाचे आचमन सुकाम तमे नाइन आवोचो खाली शरीर पवित्र थाय आत्मानी शुद्धी थाय आचमन द्वारा तो जो मरवा माहूं शुद्धी जोई छता मृत्यू समय पड़ माता सती आचमन करी पदमासन मा बैठा अने पोताना शरीर थी योग अगनी प्रगट करी अने अमने पोताना देह नों त्याग करे ब्रुगु रुगु रुश्ये जोयू सती जारे देहत्याग करी रियाज एने थयू के काईक अनुहनी थाहे पाक कूछे एने यग्यना दक्षिन कुंड मा आहूती आपी अने रुगु नामना देवतावनों समू प्रगट करे और गदाज को यग्यने विद्वन्स करवानों प्रयास करे तो एनी रक्षा करी शक अने विर्भद्र ने कीदू विर्भद्र साथे अनेक गणों विजा मोगल्या अने कीदू जावी दक्षना यग्णमा अने दक्षना यग्णने विद्वन्स करी नाकु ने बजी तो बाय विर्भद्र नी एंट्री थाई यग्णमा अने जोई एक बाजु माता सती नू इबलेलो देह पएड़ेव छे आ जोई ने बीर बतर सहन्नों करिये अथी क्रोध साथे पुतानों शस्त्र उठावी और गणोंने आदेशाय पो विद्वन्स करी नाखो आयागनाने अलग-अलग गणों अलग-अलग रूशिवने अलग-अलग देवतावने पकड़िन मेडा दंडीत करवा एक गणे ब्रुगमोनी ने पकड़ा शिवजी नी निंदा थाती तीन ब्रुगमोनी आम दाड़ी उपर आथ पेर हुथा गणे ब्रुगमोनी नी दाड़ी ख्या ही पुसा नम नएक देवता आता न शीवजी न अपमानमा यह सता था सिवजी न हो एक मुक को मैरो बत रीशा बत्रीस दाख पाड़ी दा पाच अंधर उतर दिदा। गलीयों दा बदा कुछा नम नाजे देवताच तेक बगनाम नाजे पंकले पोला को आखोती दक्षनि के इस गणेनी आख्यों काड़ी लिदी अने आरीते इदक्षना यगनमा एक थी एक देवतावोने रुशिवोने दंडिते करवा मायवार अने वीरभद्र एकोने पकिड़ा ओले दक्ष प्रजापती तो नी धारदार तलवार उठावी अने दक्षनु गळुक आप्पानी बगरानेने राखवामाङे लो तो बगरानु मस्तक ने अपडेलो अने जे वी दिधी थी पशु बली माटी पशुने काप्पामाई वीदेंु विरभद्र स्मर्ण थायों आप यह बीरभद्र एसमर्ण करी, दक्षना मस्तक ने मज़ें गोढ़ गोढ़ भेर उवा कि ज तो तो पेर वी इगर्दन अने दक्षना मस्तक ने दड़ती जुदु करी अने मस्तक पडूशी दू हवन्न कुंडवाने मस्तक स्वाहा थे यह अनक विद्वन सकरो विरभद्रे देवता उत्राहिमाम करता ब्रह्मा जी शर्ण माग्यानों करो अधिए प्रमाजी का मारू काया लेमनधी ब्रह्माण सिवाय विजु कोई काया करिया कैमनेधी आलो सिवजी पासे एने जन प्रसंद करो आयवा बदा बेगा थे शिवज पासे कितु शिवजी कृपा करो होए शिवजी यगनमा उपसित्थया अने बदा देवता वने रिपेर करया बगवान सिव अ ब्रुग मुनी नी दाटी वाई गईती बोले काम करोने बगरानी दाटी लगाड़तियो अना नवीनितावे माने वी अने बगरान दाटी लगा आखोई कि लिख वीड महागोए पुषा नामना देवता जेशने यगनमा उपसित्या अने आखुति अपपाम आवे जहरे वेद मंत्र सामबल्सों ने पुरुषा नामना देवता नौले और पुरुडश द्वारा ने आखुतिया पनी वै पड़ था दातने तो आठावे कि एक काम करो आने लीक्वीड उपर लीक्वीड निया हूँ ती आप होई कि बगनामना जे देवता छे जनी आखो वही गई ती एक आने आख नवी आवेम ने थी तो एक सुरियने चंद्र नी आखो त्याने जोव पड़े से वाया थाइं बगनामना देवताने का एक जोव वही तो इसुरियने आख्थी जोशे आविश्वने अने अन्ते ब्रह्मा जी एकितो क्या दक्ष उपर ग्रिपा करो शिव जी कहनो माथू लावो बले मस्तक तोवन कुण मा स्वाहा थाईगियो तो अवलों बकरानों से लावाईगे बकरा मस्तक लागियो ने दक्ष नो बदू अभीमान सुन्य थेगियो शिव जी ना चरण मा उताना अपरादनीक शमाय आचना करी अनि त्यार बात दक्ष प्रजापती भगवान भजन मा लाग्या आरिते शिव जी ये आ यग्याने परिपुरुण कराएवो जे यग्यापा साक्षात भगवान नारायड पन प्रगट थाई आज अनि यग्या परिपुरुण थाईओ